नमस्कार प्यारे साथियों, कैसे हैं आप सभी, मुझे आसा हैं, आप स्वस्त होंगे, घर पर होंगे, और मैं आपका आज फिर वेप इस्टेडी पोइंट चैनल पर स्वागत करता हूँ, मेरा नाम कुमार गौरव, और जैसा कि मैं इस चैनल पर आपको रीजनिंग की क्लास करा रहा हूँ, और हमारी पिछली क्लासों में अलफबेटिक सिरीज जो चैप्टर था, वो हमने कंप्लीट करा दिया था, आज की क्लास में हमारे जो चैप्टर होगा, वो कोडिंग और डिकोडिंग होगा, तो कोडिंग और डिकोडिंग की क्लास हम लेंगे, उसके बारे म मैं आपको बता देता हूँ, फिर हम chapter को आगे कराएंगे यह chapter का नाम जो हमारा होगा Coding and Decoding chapter बहुत ही important है और इस chapter में alphabetic series के जितने भी formula है वो सारे लगाए जाते हैं इसलिए हम alphabetic series के बाद Coding and Decoding chapter को करते हैं और यह काफी अगर UPSI की बात करें तो alphabetic series और Coding and Decoding दोनों को मिला कर आपके 4 से 5 question आ जाएंगे तो यह Coding and Decoding हम करते हैं यह 3 type के question बनाता है 3 type कौन कौन से होते हैं नमबर एक Letter Coding नमबर दो नमबर कोडिंग नमबर तीन Mixed Coding Coding, Decoding के 3 type के आपके question आते हैं 3 type से आप करते हैं Letter Coding Number Coding और Mixed Coding Letter Coding की अगर हम बात करें तो इसमें आपके pattern बनते हैं और total जो pattern बनते हैं वो 7 pattern बनते हैं यह 7 pattern से related आप question करेंगे 7 pattern आप सीख लेंगे तो आपका Letter Coding complete हो जाएगा फिर हम बात करते हैं Number Coding में Number Coding के आपके 2 type के question बनते हैं यह 2 pattern के question बनते हैं तो Number Coding में आपके 2 type यह 2 pattern के हो जाएगे Mixed Coding की अगर हम बात करें तो यह 2 तरहिखे से आपके आती है Old Coding यह Old Mixed Coding और New Mixed Coding इस chapter में हमें सिर्फ यह चीजे पढ़ नहीं है इस से अलग इस chapter में कुछ नहीं है ठीक है Letter Coding जिसके साथ pattern होंगे Number Coding दो type की होगी या 2 pattern होंगे जिसके और Mixed Coding Old या New Pattern होगा तो हम start करते हैं कहां से Letter Coding दे Letter Coding को मैं आपके यहां लिख देता हूं और इससे related मैं आपको कुछ question कराता हूं ठीक है उसके बाद हम आगे चलते रहेंगे पहला जो हमारा Letter Coding हम start कर रहे हैं Letter Coding जिसमें साथ pattern होते हैं एक-एक pattern हम लेंगे और उस pattern के जितने भी example हैं हम वो आपको करके दिखाएंगे जिससे की हर एक pattern आपका clear हो जाएं Pattern No.1 हम बात करते हैं कि हमारा जो pattern 1 है वो कौन सा pattern होगा पहला जो pattern होगा वो forward या backward pattern होगा forward या backward pattern अच्छा coding के लिए आपको question इस तरीके से आ जाएंगे जैसे hand की coding i,b,o,e दे दी तो silk की coding बताईए exam में इसी तरीके से question पूछे जाते हैं right की coding v,q,h,s,d दे दी तो might की coding बताईए chair की coding ej,ck,t दे दी या table की coding बताईए ठीक है तो इस तरीके से आपसे question पूछे जाते हैं अगर आपको ये सभी pattern पता हैं तो इन pattern से आप potion को निकाल सकते हैं पहले हम forward और backward pattern की बात करते हैं मान लीजिए कि आपको यहाँ पे ये letter दे दी हैं इस तरीके से ठीक है और नीचे भी एक letter दे दी है तो इसमें forward और backward pattern का कैसे पता लागाएंगे जो forward pattern होता है वो यहाँ से लेकर यहाँ तक ही जाता है ये ऐसे आएगा यानि जो उपर वाला letter है वो नीचे वाले letter से या तो plus 1 ज्यादा हो या plus 2 ज्यादा हो या plus 3 ज्यादा हो या plus 4 ज्यादा हो या 5-6 इस तरीके से आपका जाएगा तो वो हो जाएगा आपका forward pattern से related ठीक है जैसे ये hand है, h है तो h आपको i से ही देखना है a को b से, n को o से और d को e से अगर ये आपका pattern बन जाता है तो ये forward pattern हो जाएगा backward pattern की बात करें तो आप नीचे से चलते हैं नीचे से जाते हैं तो नीचे से भी plus 1 हो जाएगा plus 2 हो जाए, plus 3 हो जाएगा इस तरीके से चलता है ठीक है, plus 4, 5 इस तरीके से बढ़ता रहता है तो ये जो नीचे से आप जाते हैं तो नीचे से plus होगा, इसको बोलते हैं backward pattern, जो back से चलता है, नीचे से चलता है और उपर से जो चलता है उसको forward बोलते हैं अब इन दोनों को हम ना यहां पे लेगे हम साथ के साथ यहीं देख सकते हैं guess कर सकते हैं कि मान लीजी कि आपका एक बार plus one हो रहा है आप plus one ना करके उसको minus one कर लें तो बात तो यही रहेगे निया कि आप नीचे से इसको plus one कर रहे हैं उपर से minus one कर सकते हैं ठीक है तो forward और backward दोनों को एक साथ लिखने का मेरा यही मतलब था कि आप या तो इसको plus one देख लें या आप इसको minus one देख लें बात एक ही रहेगी उपर से देखें या नीचे से देखें आपका answer आ जाएगा ठीक है चलिए ये तो था इसका एक छोटा सा method अब इससे related question कैसे आते हैं वो हम आप देखते हैं जैसे hand है आपको दिया है कि hand की जो coding है I, B, O, E है और silk की coding बताइए आपको सबसे पहले क्या करना है जो भी letter है उस letter की numbering कर लीजिए आपके लिए easy हो जाएगा letter की numbering करेंगे जो H है आपका H होता है number 8 A होता है number 1 N होता है number 14 और D होता है number 4 ठीक है हर एक letter की coding कर लीजिए ये I है इसका हो जाएगा 9 B, B का हो जाएगा 2 O का हो जाएगा 15 और E का हो जाएगा 5 ठीक है अब देखिए जड़ा ये 8 है 8 में आप कितना प्लस कर रहे हैं एक प्लस कर रहे हैं तो 9 बन रहा है एक में कितना प्लस कर रहे हैं एक प्लस कर रहे हैं तो 2 बन रहा है 14 में 15 बन रहा है तो यानि यह आपका हो गया forward pattern के according और इसी से आप silk को बनाएंगे. Silk आपका 19 नमबर पे होता है S, 9 नमबर पे I, 12 पे L, और 11 पे K. ठीक है, अब यहाँ पे क्या करना है? आप 19 में 1 प्लस करेंगे तो 20 हो जाएगा, और 20 किसको दिखाता है T को. 19 में 1 प्लस करेंगे तो 20 हो जाएगा, और 20 किसको दिखाता है T को. 9 में 1 प्लस करेंगे तो 9 और 10 होता है, और 10 किसको दिखाता है J को. L, 12, 12 में 1 प्लस करेंगे 13, और 13 किसको दिखाता है M को. ठीक है, K, K 11 है, 11 में 1 प्लस करेंगे 12 और 12 किसको दिखाता है L को. तो जो सिल्क है, सिल्क की कोडिंग क्या हो जाएगी, टी, जे, एम, ल, ये आपका आंसर आ जाएगा, समझ में आ गया है सदी को, ठीक है, ये आपका forward और backward pattern से related questions है, और ये pattern है, pattern first हम कर रहे हैं, forward और backward pattern, question number 1 मैंने आपको समझा दिया है, अब question number 2 ही बारी है, इसको समझते है ठीक है, सबसे पहले क्या करना है, जो भी later है, उसकी आप numbering कर लीजिए, w, w होता है 23 पे, r होता है 18, i, 9, t, 20, e, 5, v होता है आपका 22, q होता है आपका 17, h होता है 8, और s होता है आपका 19, और d होता है आपका 4, ठीक है, अब आप देखिए, नीचे 22 है, 22 में अगर 1 प्लस कर देंगे 23 हो जाएगा, 17 में 1 प्लस करेंगे 18 हो जाएगा, 8 में 1 प्लस करेंगे 9, 19 में 1 प्लस 20, और 4 में 1 प्लस करेंगे 5 हो जाएगा, यानि आप नीचे से देख सकते हैं, या उपर से देख सकते हैं, 23 से 1 माइनस करेंगे 22 हो जाएगा, 18 से 1 माइनस करेंगे 17 हो जाएगा 9 से 1 माइनस करेंगे 8 हो जाएगा 20 से 1 माइनस 90 और 5 से 1 माइनस 4 हो जाएगा आप नीचे से ले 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 या उपर से ले ले ये आपका आजाता है backward pattern में ठीक है और इसी backward pattern को धियान में रखते हुए आप क्या करेंगे ये जो might है M I G H T इसकी numbering करेंगे ये 13 नंबर पे ये 9 नंबर पे ये 7 पे G H 8 पे और ये है आपका T T होता है नंबर 20 पे अब देखे 23 में से 1 कम किया था ठीक है तो आप कम कर लीजिए 23 में से 22 ये 1 कम किया 22 हुआ तो आप 13 में से 1 कम करेंगे 12 हो जाएगा और 12 का numbering क्या होता है 12 का numbering L होता है ठीक है ये जो T के अपका L होता है 9 में से 1 कम करेंगे 8 हो जाएगा ये आपका H हो जाएगा 7 में से 1 कम करेंगे 6 हो जाएगा और 6 के लिए F हो जाएगा 8 में से 1 कम करेंगे 7 हो जाएगा और 7 के लिए G हो जाएगा 20 में से 1 कम करेंगे 19 हो जाएगा और 19 के लिए S हो जाएगा ठीक है तो ये हो जाएगा आपका Might की Coding आप सभी को सोज में आया होगा ठीक है आपको करना कुछ नहीं है हाँ तो ये आपने कर लिया है Right की Coding आपकी VQHSD थी तो Might की Coding आपने निकाल लिया आपने क्या किया ओपर से सरफ one minus किया इसी तरीके से numbering किया और one minus किया आपके जो ये number आगे आपने इसको note down कर लिया Question number 3 को भी देख लेते हैं इसको भी soul कर लेते हैं ये C C की जो coding होती है वो होती है 3 H 8 नमबर पे होता है A 1 नमबर पे होता है I 9 नमबर पे होता है और R जो है आपका 18 नमबर पे होता है E नमबर 5 पे होता है J नमबर 10 पे होता है C नमबर 3 पे होता है K नमबर 11 पे होता है और T नमबर 20 पे होता है चलिए आप यहां से देखिए कि क्या difference आ रहा है ये C 3 नमबर पे है, 3 में आगर आप 2 प्लस करते हैं तो 5 हो जाता है यानि आपने 3 में 2 प्लस किया कितना हो गया 5, ये 8 है 8 में आपने 2 प्लस किया कितना हो गया 10, 1 में 2 प्लस करेंगे कितना हो जाएगा 3 9 में 2 प्लस करेंगे हो जाएगा 11 और 18 में 2 प्लस करेंगे कितना हो जाएगा 20 ठीक है आपको पता लग गया है कि उपर वाले नंबर में 2 प्लस करना है आप यहाँ पर आज जाएए टेबल पर टेबल की जो टी का नंबरिंग है 20 1, 2, L का 12 और E का 5 आपको करना कुछ नहीं है उपर जितने भी नंबर है सभी में 2 प्लस कर दीजिए और नीचे लिख दीजिए आपकी जो कोडिंग आ जाएगी 22 है 22 में आप 2 प्लस करेंगे 22 हो जाएगा और 22 V नंबर पे होता है ठीक है, एक में आप 2 प्लस करेंगे 3 हो जाएगा और 3 पे C होता है 2 में 2 प्लस करेंगे 4, 4 पे D होता है और 12 में 2 प्लस करेंगे 14 और 14 पे क्या होता है N होता है 5 में 2 प्लस करेंगे 7 और 7 पे क्या होता है G होता है, तो ये हो जाएगी कि आपकी टेवल की कोडिंग कर लिजिए सक्रिन सोट लेना चाहें ले लिजिए समन में आपको आ गया है कोशन तीन हो गए है इनको रफ करके अब में कोशन आगे कराता हूं ठीक इससे दुधे दो-तीन कोशन और आपको करा देता हूं नोट कीजिए फोर और बैकवर्ड पैटरन के तीन कोशन हमने कर लिए थे ये तीन कोशन मैंने और नोट की है ये इसलिए जिसे कि आपकी प्रेक्टिस हो जाए तो तीन कोशन और कर लेते हैं देखते हैं गोजरा सबसे पहले लेटर की आप नंबरिंग करेंगे जो P होता है वो नंबर 16 पे होता है R 18 पे होता है A 1 पर होता है M 13 पे होता है O 15 और D आपका नंबर 4 पे है ठीक है नीचे भी आप इसी तरीके से करेंगे S जो होता है वो 19 पे होता है O जो होता है आपका 15 पे होता है D 4 पे J आपका होता है 10 पे R 18 और A होता है आपका number 1 पे अब आपको क्या करना है देखना है कि कहाँ पे number बढ़ रहा है या कहाँ पे number घड़ रहा है यह 16 है 16 में अगर 3 plus कर देंगे तो 19 हो जाएगा 18 है अब 18 जो है 15 में अगर 3 plus करते हैं तो 18 आता है यानि 16 में अगर आपने 3 plus किये तो 19 हो गया 18 18 में से 3 minus किये तो आपका हो गया 15 ठीक है अब देखते हैं 1 से 4 कैसे बना है एक में आप 3 plus कर दीजिए 1 से 4 बन गया अब यह 13 में से 10 minus करने पड़ेंगे जब जागे 3 बनेगा ठीक है तो यह minus 3 करेंगे 13 में से 10 आ जाएगा 15 में 3 minus 3 plus 3 minus 3 forward backward pattern दोनों लग गए इसमें ठीक है तो यह आपको अब आगे लगा देना है के की numbering कीजिए number 11 number 5 S 19 H 8 1 और यह 20 पहले वाले में आपको plus 3 करना है दूसरे में minus 3 करना है फिर plus 3 करना है फिर minus 3 फिर plus 3 और फिर minus 3 चलिए 11 और 3 कितने होते हैं 11 और 3 होते हैं आपके 14 अब 14 होते हैं 14 किस number को denote करता है 14 करता है N को 5 में से 3 जाएंगे 2 और 2 होता है B पे 19 और 3 22 और 22 होता है आपका V पे 8 में से 3 जाएंगे 8 में से 3 जाएंगे कितना बज़ जाएगा 5 और पांच जो होता है वो होता है नमबर एपर उसके बाद 3 1 में प्लस करने हैं 3 और एक यह हो जाएंगे 4 और 4 होता है डीपर 22 में से आपको 3 माइनस करने हैं तो यह हो जाएंगे आपके 19 और 19 पर होता है आपका एस ठीक है तो यह हो गई आपके पास के साव की कोडिंग N B V E D S के साव की कोडिंग हो गई आपके पास कोशन नंबर 4 आपका हो गया है कोशन नंबर 5 को देखते हैं सबसे पहले नंबर जो है यह आपका अक्षर जो है लेटर जो है उस पर नंबरिंग करते हैं V की नमबर इन 22, यानि 22, A की होती है 1, S की 19, T की 20, और U की होती है आपकी 21, अब इसी तरीके से नीचे कीजिए, ये W है, W की होती है 23, C की 3, V की 22, X की 24, और Z की 26, अब देखे जरा, ये प्लस हो रहा है, माइनस हो रहा है, क्या हो रहा है, 22 में अगर आप 1 प्लस कर देते हैं, 22 में अगर आप 1 प्लस करते हैं, तो क्या बनता है, 23 बनता है, एक में अगर आप 2 प्लस करते हैं, तो क्या बनता है, 3 बनता है, 19 में 20, 21 और 22, यानि आपको 3 प्लस करना है, तो 19 और 3 कितना हो जाएगा, 22 हो जाएगा, 20 में आपको 4 प्लस क करना है तब जाके आपका 26 होगा यानि ये आपकी कैस तरह से बनी है प्लस एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार प्लस पांच करके बनी है ठीक है आगे जो आपको इस टेर दिया है इसकी भी नंबरिंग कीजिए एस नंबर उनिस टी डीस एक नो और अठारा पहले वाले में प्लस एक करना है दूसरे में प्लस दो तीसरे में प्लस तीन चोथे में प्लस चार और पांच वे में प्लस प्लस सभी नंबर में आप प्लस कर देंगे उसके बाद जो नंबर आएगा उसको आप लिख देंगे ज ये 20 है 20 में आप 2 प्लस करते हैं तो हो जाता है 22 और 22 के लिए होता है V 1 में 3 प्लस करेंगे 4 हो जाएगा 4 के लिए हो जाएगा D 9 में 4 प्लस करेंगे 13 और 13 के लिए हो जाएगा आपका M 18 में 5 प्लस करेंगे तो ये आपका हो जाएगा 23 और 23 के लिए होता है W यह हो गई इस टेर की कोडिंग ठीक है वास्तु की कोडिंग WCV XZ थी तो प्लस 1 प्लस 2 प्लस 3 से हमने इस टेर की कोडिंग निकाल लिए Q6 देखते हैं इसको करते हैं I नमबर 9 पर है N 14 D आपका नमबर 4 पर है यह I 9 पर है एक और यह 14 नीचे करते हैं यह होगा जाएगा 19 यह 23 यह 12 L 12 सभी अक्षर में उसका नमबर छिपा होता है और यह नमबर आप सभी को अच्छे से आ गए होंगे अगर आपने मेरी पुरानी क्लासे देखी हैं तो पहली क्लास में मैंने सभी का बता दिया था कि कौन सा अक्षर किस नमबर को दिखाता है उसी से पता लग जाता है उस क्लास में बहुत अच्छे से मैंने समझा था तो इसी तरीके से मैं देखता हूँ कि कौन से अक्षर में नमबर छिपा हो है बस इसलिए लिए लिख देत करते हैं ऐसे ठीक हैं अभी फोरवर्ड और बैकवर्ड है तो यहां से यहां तक ही आप नंबर देख लीजिए 9 में आप 10 प्लस करते हैं तो 19 हो जाता है मैं यह कोशन नंबर 5 उपर से थोड़ा सरफ कर देता हूं इससे कि आपको समझ में आज़े हैं आपने 10 प्लस किये तो यह 19 हो गया 14 में कितने प्लस करें 14 6 6 और 3 9 यानि आपने प्लस के 9 किये तो 14 और 9 आपके 23 23 हो गए ठीक है 4 में कितने प्लस करें 4 और 8 यानि आपको प्लस 8 करने हो गए प्लस 8 किये तो हो गए 12 9 में कितने प्लस करें ये आपने प्लस 7 किया तो 9 और 7 ये आपके 16 हो गए एक में आपने कितना प्लस किया एक में आपने 6 प्लस किया तो कितना हो गया 7 हो गया 14 में आप कितना करेंगे 14 और 5 19 यानि आप यहां से चलिए प्लस 5, प्लस 6, प्लस 7, 8, 9 और 10 आप right hand से चले हैं, पीछे की तरफ से चले हैं और प्लस 5 से शुरू किया है इसी को धियान में रखते हुए सबसे पहले temple की numbering कर लेंगे यह जो T होता है आपका, यह 20 पे होता है E नमबर 5 पे होता है M 13 पे होता है P आपका 16 पे हो जाएगा L आपका 12 पे हो जाएगा और E आपका number 5 पे हो जाएगा ठीक है यह मैंने numbering कर लिया है अब प्लस 5 से start करेंगे यह 5 और 5 हो जाएगे यहाँ पे लिख देते हैं प्लस 5, 10 हो जाएगे यह प्लस के 6 यह प्लस 7 यह प्लस 8 यह प्लस 9 और यह प्लस 10 चलिए शुरू करते हैं इधर से करते हैं 20 और 10 हो गए आपके 30 अब 30 के लिए क्या बताया था आपको 20 और 10 30 यह हो गए आपका 30 30 पे अलफ़ाबेटिक सीरीज में कोई अक्षर या कोई लेटर होता है नहीं होता है जब नहीं होता है तो आप क्या करते हैं आप 26 माइनस कर देते हैं तो कितना बसता है 4 और 4 पे क्या होता है D तो आप यहाँ पे क्या लगाएंगे D इस कोशन को ज़रा आप ध्यान से समझिएगा अभी तक मैंने इसमें क्या किया ठीक है और कहाँ पे आपको समझिया आ सकती है तो मैं इसको दुबार से करता हूँ यह इंडियन है इंडियन की कोडिंग SWLPGS है अब मैंने इंडियन की नंबरिंग की उसके बाद इनकी नंबरिंग की फिर मैंने देखा कि कौन सा नंबर किस से कितना ज़्यादा है तो मुझे यहां से स्टार्ट हुआ कि प्लस 5, 6, 7, 8, 9, 10 इतना ज़्यादा है फिर टेंपल लिया टेंपल की कोडिंग हमें बतानी है टेंपल की मैंने नंबरिंग की नंबरिंग की कोडिंग आपका जो होता है न E, J, O, T, Y तो यह E, 5 पे होता है 10, 15, 20 T है आपका नंबर 20 पे E है नंबर 5 पे M, 13 आप जानते हैं P, 16, L आपका 12 और E आपका नंबर 5 पे हो जाएगा अब आपको करना क्या है इधर से स्टार्ट करता है प्लस 5, 6, 7, 8, 9, 10 या इधर से भी करते हैं तो 10 से स्टार्ट करेंगे क्योंकि यहां से 10 से स्टार्ट हो रहा है तो आप प्लस 10, 9, 8, 7, 6 और 5 अब 20 और 10 कितना हो गया यह हो गया आपका 30 30 हो गया अगर पीछे से आप काउंटिंग करते तो 27 से माइनस करते हैं लेकिन आप कर रहे हैं लेफ्ट से इधर से काउंटिंग कर रहे हैं अल्फबेटिक सीरीज में यह धियान रखिएगा तो आपको क्या करना होता है आपको 26 माइनस करना होता है टोटल 30 आया है ना अब 30 जो आया है 26 माइनस कर दीजे चारा जाएगा और 4 होता है डीपे तो जो टी की कोडिंग हो जाएगी वो क्या हो जाएगी डी हो जाएगी टी की कोडिंग डी हो गई अब ये 5 और 9 ये हो जाएगे आपके 14 और 14 किसको दिनोट करता है अन को 13 और 8 21 और 21 किसको करता है U को 16 और 7 23, 23 किसो बताता है W को 12 और 6, 18 और 18 किसको बताता है R को 5 और 5, 10 और 10 किसको बताता है J को तो ये हो गई आपकी Temple की Coding मुझे आसा है आपको ये समझ में आ गया होगा ठीक है यहां तक आप note कर लीजे और ये forward, backward pattern से related जो भी question आने थे मैंने सभी करा दिये हैं इसके बाद pattern number 2 हम start करते हैं उसका नाम है reverse pattern ठीक है उसके बाद आपका cross pattern इसी तरीके से pattern आपके आते जाएंगे तो एक pattern हो गया दूसरे pattern के बारे हम बात करते हैं note कर लीजे जरह इसको चलिए letter coding का second pattern हम करते हैं start इसमें जो second pattern है उसको हम बोलते है reverse pattern, reverse pattern की coding की तरीके से आती है, retour कैसे आते हैं, यह मैंने तीन gobierno आपके सामने note किये हैं ठीक है, तीन question आपकी से तरीके से करते हैं और reverse pattern को आप कैसे निकालते हैं तो मैं इसके ये बता देता हूँ, आपको मान लीजिए कि इधर से ये लेटर आपको मिले हैं, ठीक है, एक ओर लगा लीजिए, चार वाले भी हैं, पांच वाले भी हैं, छे वाले भी हैं, किसी भी तरीके से आपके पास आ सकते हैं, ये नीचे भी सेम हो जाएंगे, अब reverse pattern क्या कहता है, तो हमारा जो forward और backward था, वो तो ये आमने सामने था, ठीक है, लेकिन जो reverse pattern है, वो क्या कहेगा, ये जो सबसे पहला होगा, ये सबसे last में जाएगा, इधर से ये इधर चला जाएगा, ये इसके पास आजाएगा, ये इसके पास coding बनाएगा, और last बचा है, ये सिधा इस तरीके से हो गया, अगर आपके पास 3 होते हैं, तो ये ऐसे आजाएगा, ठीक है, ये ऐसे आजाएगा, तो ये जो reverse pattern होता है, इसमें 3 number का तो या 3 अक्षर का question नहीं आता है, 4 या 5 या 6 इस तरीके से आता है, आपको करना क्या होता है, first वाला last में आपको भेजना है, second वाला, second last, third वाला, आप third पर डाल सकते हैं, या अगर कोई और बच जाता है, तो आप वहाँ पर भेज सकते हैं, तो आपको ये reverse pattern ही बनाना होगा, ये आप धियान रखेंगे, ठीक है, तो ये reverse pattern से related है, इसमें forward, backward से भी आते हैं, उपर से plus one, plus two, या minus one, minus two, ठीक है, नीचे करेंगे, numbering डालेंगे सबसे पहले, h, number 8 तो होता है, number 1, number 14, और ये number 4, ठीक है, अब आपको क्या करना है, e, o, b, i के number भी लिख ली दिए, ये 5, ये 15, ये 2, और ये 9, ठीक है, अब आप देखिए, अगर forward और backward लगाते हैं, तो 5 में 3 प्लस कर दिए, 15 में 3 प्लस नहीं हो ये 1 बन रहा है, बहुत ज़ादा हो रहा है, 2 में 12 प्लस करने पर हो रहा है, और ये 9 में आपको 5 माइनस करने पर 4 मिलता है, तो देखिए, reverse pattern और forward pattern तो लग नहीं रहा है, sorry, reverse नहीं, ये backward और forward pattern तो इसमें लग नहीं रहा है, बट reverse हम चेक करते हैं, reverse किस तरीके से होता है, यहां पर, अगर मान लीजे कि यह आपका 8 है, यह आपका 9 है, अगर इस 8 में 1 प्लस करके, आप 8 को इधर मिला देते हो, तो 9 हो गया है, यह D से E, यानि 4 में अगर आप 1 प्लस करके, इस D को E से मिला देते हो, तो आपका यह भी बन रहा है, ठीक है, अब यह 1 है, इसमें 1 प्ल कर दें तो यह 14 किस पर चला गाएगा ओ या नी पंदरा पर चला गाएगा तो कौन सा पैटं बन गया आपका यह रिवर्स पैटन आपका बन गया है ठीक है रिवर्स पैटन में प्लस वन प्लस टू इस तरीके के कोश्ण आ सकते हैं चलिए अब आगे स्टार्ट करते हैं यानि आपको सिल्क से जो बनेगा वो यहां पर आएगा के से इधर आएगा आई और यह एल प्लस वन करना है इसमें भी प्लस वन करना है बट उससे पहले इनकी नंबरिंग आप लिख लीजिए S होता है 19 नंबर पे I know, L12 और K11, 19 में एक जोड़ेंगे 20 हो जाएगा और 20 किस पे होता है 20 होता है T पे तो यहां पर हो जाएगा आपका यह T 11 में 1 जोड़ेंगे 12 और 12 होता है आपका L ठीक ना उसके बाद 9 में आप 10 जोड़ेंगे 9 में सोरी 1 जोड़ना है प्लस 1 करना है तो यह हो जाएगा 10 और 10 पर क्या होता है J 12 में 1 प्लस करेंगे 13 और 13 होता है आपका N तो सिल्क की जो कोलिंग हो गई वो हो गई L M J T इस तरीके से आपको चेक करना है ठीक है पहले फोर्वर्ड चेक करेंगे फोर्वर्ड से होता है ठीक है नहीं तो फिर रिवर्स का फोर्मुला लगेंगे और रिवर्स के कोशन में आपको करार हूँ कोशन नमबर 2 करते हैं जो S है आपका 19 नमबर पे है H आपका नमबर 8 पे है Y नमबर 25 A नमबर 1 और M नमबर 13 J नमबर 10 X नमबर 24 V नमबर 22 E नमबर 5 और ये P हो जाएगा नमबर 16 ठीक है? अब आप देखिए 10 में 9 प्लस करेंगे 24 से 8, 22 से 25, 3 प्लस 5 से 4 माइनस तो forward और backward तो बन नहीं रहा है अब reverse में चेक करते है ये 16 है और ये 19 है अगर 19 में से मैं माइनस 3 करता हूँ तो कितना बचता है? 16 बचता है ये 13 है, ये 10 है 13 में से माइनस 3 करता हूँ तो ये कितना बचता है? 10 बचता है ठीक है? ये 8 है 8 में से भी माइनस 3 करता हूँ तो ये कितना बचता है, पांच बचता है, और ये 25 है, अभी पहले आप A पे आ जाएए, ये 1 है ना, अब 1 में से अगर मैं 24 माइनस करता हूँ, तो कुछ नहीं आएगा ना, लेकिन हम ऐसे तो कर सकते हैं, 24 में प्लस 3 करता हूँ, तो कितना आ जाएगा, 24 में अगर आप प्ल Alphabetic Series के according, 1, 2, 3, ये ही तो 3 प्लस कर रहे हैं, ये 25 हो जाएगा, ये 26 हो जाएगा, उसके बाद फिर Alphabetic Series कहां से शुरू होती है, 1 से शुरू होती है ना, तो अगर आप 24 में 3 प्लस करते हैं, तो क्या आता है, लाश्ट में तो 1 ही आता है ना, 27 नहीं आएगा, 27 आता है आपके numbers में, ठीक है, लेकिन हमारी alphabetic series, जो बात बताती है हमें, alphabetic series में total होते हैं, कितने हैं? Z तक 26 अक्षर, और अगर इस 26 में मैं 1 जोड़ दूँ, या मान लीजे कि मेरा यहाँ पर X है, और यह है 24 नमबर पर, इसमें मैं 3 जोड़ दूँ, तो यह फिर दुबार से कहां से शुरूओगी, फिर 1 से start होगी, ठीक है, तो फिर 1 से start होगी, तो आप जब 24 में 3 जोड़ेंगे, तो क्या हो जाएगा, आपका 1 आएगा, तो 24 में जब आप 3 प्लस करेंगे, तो क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा, आप इधर 10 में 3 प्लस करेंगे, 13 हो जाएगा, 24 में 3 प्लस किया, एक हो गया, इधर 5 में 3 प्लस करेंगे, 8 हो जाएगा, ठीक है, और इधर 22 में 3 प्लस करेंगे, 25 हो जाएगा, तो यह इसके साथ बनाएगा, यहाँ पर भी के 3 लिख दो और यहाँ पर भी माइनस के 3 लिख दो ओपर माइनस के 3 इसलिए लिखा है कि आगे वाला जो आप question करेंगे उसकी coding निकालने में आपको आसान ही हो जाएगे क्योंकि नीचे वाले में अगर आप करोगे तो नीचे वाले और ये पंदरा हो गया, 21 में से 3 माइनस करेंगे, ये आपका कितना हो जाएगा, 18, ठीक है, 9 में से 3 माइनस करेंगे, इधर आएगा, तो ये हो जाएगा आपका, छे, ग्यारा में से तीन माइनस करेंगे आठ हो जाएगा और चोदा में से तीन माइनस करेंगे ये ग्यारा हो जाएगा ठीक है तो ये numbering अभी आ गई है अब इन number पे जो आपका अक्षर जो आपका letter होगा उस letter को आप लिख दीजिए तो पंदरा पे क्या होता है 6, F, K 11 पे होता है 8 पे क्या होता है, H और 18 पे क्या होता है R तो ये जो आपका है ये आपका answer है ये आपकी ring cookie coding हो जाएगी ठीक है आप इसको note कर लिजिए उसके बाद question 3 करते है मैं उपर से रफ कर देता हूँ चलिए, परदीब की coding है R, G, G, F, C, T, R से तो अनूज की coding बता ही है वैसे आप ये question कर सकते हैं फिर भी हम इसको करा देते हैं P, 16 पे R, 18 A, 1, D, 4 E, 5, 5, 5, और ये नमबर 16 ठीक है नीचे भी कर लिजिए R, 18, G, 7, 7, F, 6 3, 20 और ये 18 अब आप देखिए जड़ा कैसे बन रहा है अगर 16 है 16 में आप 2 प्लस करते हो तो ये क्या बना? 18 बना इधर भी 16 में 2 प्लस करोगे तो क्या बना? 18 बना ये 18 में आप 2 प्लस करते हो तो ये R जो है किसके पास जा रहा है 20 के पास जा रहा है न, T के पास ये यहाँ से यहाँ पे आ रहा है तो ये आपको समझ में नहीं आएगा बस आप इसको क्या करेंगे समझ देंगे इसी परकार से अब आर किसके पास जा रहा है? T के पास यानि अब E किसके पास आएगा? G के पास ये आए गया इसके पास तो ये 5 और 2 कितने हो गए 7 हो गए अभी आपके पास A बच रहा है A जाएगा C के पास ये हो जाएगे प्लस के 2 तो ये 3 हो गया उसके बाद E जो है ये जाएगा किसके पास G के पास ये प्लस के 2 और ये 4 और 2 6 ये प्लस के 2 इस तरीके से बन रहा है तो आप किसकी coding निकालेंगे यह आपको अनुज की coding नहीं निकालनी है आपको निकालनी पड़ेगी तीन और तीन तीन और तीन च्छे और एक साथ आपके साथ letter होने चाहिए आप मा लेजिए अगर आप E, F, G, K L, M आप इसकी coding निकाल सकते हैं ठीक है परदीप से R, G, G, F, C, T, E, R की coding आपको मिल गई है आपको पता लग गया है अब इसकी coding आप निकाल सकते हैं coding कैसे निकालेंगे आप सबसे पहले numbering करेंगे number 2, 5, 6, 7, 11, 12 और यह 13 सभी में plus 2 करना है ठीक है यह जो B है, यह कहाँ पर जाएगा सबसे last में जाएगा यहाँ पर इसमें आप जब plus 2 करेंगे तो यह हो जाएगा 4 और 4 पर होता है D 13 में plus 2 करेंगे हो जाएगे 15 और 15 आजाएगा यहाँ पर और 15 O को denote करता है ठीक है 15 O को denote करता है उसके बाद हम E की बात करते हैं E में 2 प्लस करेंगे कितना हो जाएगा 7 और 7 किसको बताता है G को बताता है और यह कहाँ पे आएगा यहाँ पे आजाएगा यह G हो गया उसके बाद 12 में आप 2 प्लस करेंगे 14 और 14 किसको बताता है N को बताता है यह यहां पर हो गया 6 में 2 प्लस करेंगे कितना हो जाएगा 8 6 में आप 2 प्लस करेंगे तो हो जाएगा 8 और 8 किसको बताता है H को बताता है वो किस के पास आजाएगा K के पास इधर 11 में 2 प्लस करेंगे यह हो जाएगा आपका 13 और 13 आ जाएगा यहां पर और 13 किसको बताता है M को और G में दो प्लस करेंगे यह साथ और दो 9 हो जाएंगे और 9 किसको बताता है 9 बताता है आपका I को तो यह coding आपकी हो गई N, M, I, H, G, D ठीक है reverse patterns related question मैंने आपको करा दिये हैं और आप इसको note कर लीजे इसके बाद question तो third type का pattern करते हैं ठीक है तो इसको note कीजिए आज की class में आपके दो type के question हो गए है forward pattern और backward pattern ठीक है और यह reverse pattern मैंने आपको यह question करा दिये हैं और जो आगे का pattern है वो कल की class में आपका होगा और homework के लिए मैंने आपको दो question दिये हैं आप इनके जो answer है हमें comment में बताईएगा जरूर ठीक है आप इनको solve कीजिए तो आज की class में बस इतना ही रहने देते हैं और बाकी हम कल की class मिलेंगे तो सभी बच्चो को मैं यह बोलना चाहूंगा कि अपने घर पर रहें और अपना धियान रखें क्योंकि समय अभी थोड़ा कोरोना का चल रहा है तो सभी स्वस्तर हैं मस्तर हैं नमस्कार जहें